फेमस क्रिस फ़िल्म फ्रेंचाइज की चौथी फ़िल्म Krish 4 फैंस और पब्लिक के बीच में काफ़ी चर्चा में आ रही है। राकेश रोशन द्वारा डायरेक्ट हो रही और लीड रोल में ऋतिक रोशन इस फ़िल्म में देखने को मिलेंगे। Krish 4 को स्क्रीन पर लाने की तैयारी काफ़ी लंबी और सावधानी पूर्वक हो रही है। मिस्टीरियस स्टोरी के लिए और बेस्ट वीएफएक्स के लिए जाने जाने वाले डायरेक्टर राकेश रोशन सावधानी से फ़िल्म को सुपर डुपर लेवल में ले जाने की तैयारी में लगे हैं, जबकि फ़िल्म की स्टोरी को बहुत प्राइवेट रखा जा रहा है ताकि स्टोरी आम जनता को ना पता चले और फ़िल्म को किसी भी तरीके का कोई लॉस हो। रिपोर्ट्स बताती हैं कि Krish four Indian super hero film industry को नई ऊंचाइयों पर ले जाएगी। इसमें एक्शन, ड्रामा और वीएफएक्स की कोई कमी देखने को नहीं मिलेगी। अगर ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर अच्छी खासी कमाई करती है तो आप सबको फ्यूचर में बहुत सी सुपर हीरो मूवीज़ देखने को मिलेंगी। ऐसी बात नहीं है कि इंडिया में किसी भी प्रोड्यूसर और डायरेक्टर ने सुपर हीरो फ्रेंचाइज वाली फ़िल्म पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, बल्कि हमें आप फ्लाइंग जट और रावण जैसी फ़िल्में भी देखने को मिली है। लेकिन इनमें से कोई भी फ़िल्म क्रिस फ्रेंचाइज जितनी सक्सेसफुल नहीं हो सकी और बॉक्स ऑफ़िस पर फ्लॉप साबित हुई। अगर हम फ़िल्म के कास्टिंग की बात करें तो पिछली क्रिस फ़िल्मों से कई जाने माने चेहरे वापसी करेंगे, जिसमें प्रियंका चोपड़ा भी शामिल हैं, जिन्होंने क्रिस और क्रिस थ्री में लीड रोल निभाया था। बॉलीवुड सुपरस्टार शाहरुख खान का फ़िल्म में होने की काफ़ी अफवाहें हैं। अगर ऐसा होता है तो हमें दो बड़े सुपरस्टार एक ही फ़िल्म में काम करते हुए दिखेंगे, जो कि थिएटर में आग लगा देंगे। और स्टोरी लाइन की बात करें तो फ़िल्म की स्टोरी क्या हो सकती है? सूत्रों का कहना है कि फ़िल्म पिछली क्रिस थ्री की कहानी जारी रखेगी, जो कि एक सस्पेंस वाले सीन में एंड हुई थी। ऐसा माना जाता है कि Krish 4 पौराणिक कथा और सुपर हीरो की उत्पत्ति की गहराई में उतरेगी। उम्मीद की जा रही है कि फ़िल्म में हाई एक्शन सीक्वेंस दिमाग हिला देने वाले विजुअल इफ़ेक्ट देखने को मिलेंगे। क्रिस फ्रेंचाइज अपने ज़बरदस्त विजुअल इफेक्ट्स और आकर्षक प्रोडक्शन डिज़ाइन के लिए जानी जाती है और Krish 4 का मकसद उसी को आगे ले जाना है। सुपर हीरो की शक्तियाँ और एक्शन सीक्वेंस को इस तरह रियलिस्टिक करने के लिए ऐसी तकनीक का इस्तेमाल किया जाएगा जो भारतीय सिनेमा में पहले कभी नहीं देखा गया है। Krish 4 की release date की बात करें तो आधिकारिक तौर पर तो अभी कोई घोषणा नहीं हुई है और प्रोडक्शन टीम ने संकेत दिया है फ़िल्म अभी भी प्री प्रोडक्शन में है।